हेलो दोस्तों, Railway knowledge एंड vlogs में आपका स्वागत है। आज हम बात करने जा रहे हैं RPF और जीआरपी में क्या अंतर होता है। भारतीय Railway दुनिया का सबसे बड़ा रेल नेटवर्क है। रोजाना करोड़ों लोग यात्रा Railway से यात्रा करते हैं। इसके साथ ही Railway के जरिए लाखों टन माल की ढुलाई भी होती है। इस दौरान Railway की संपत्तियों और यात्रियों की सुरक्षा एवं बिना किसी असुविधा की यात्रा एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है। यह जिम्मेदारी RPF और जीआरपी के कंधों पर निर्भर करती है। अक्सर लोग RPF और जीआरपी दोनों को एक ही समझ लेते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। दोनों की जिम्मेदारियां अलग-अलग हैं और दोनों की नियुक्ति, रिपोर्टिंग और कार्य क्षेत्र में भी काफ़ी फ़र्क होता है। सबसे पहले बात करते हैं RPF. इसकी फुल फॉर्म होती है Railway Protection Force. RPF को रेलवे सुरक्षा बल भी कहा जाता है। इसका गठन RPF अधिनियम उन्नीस सौ सत्तावन के तहत किया गया। इसकी जिम्मेदारियां बेहतर सुरक्षा और रेल संपत्ति, यात्री क्षेत्र और यात्री और उससे जुड़े मामलों की होती है। RPF रेल मंत्रा के रेल मंत्रालय के अधीन कार्य करता है और बल का प्रशासनिक ढांचा प्रशासनिक के अनुसार है। देश भर में रेलवे सुरक्षा विशेष बल भी है जो जिसकी बारह बटालियन कई क्षेत्रों में स्थित है। RPF की चोरी, बेईमानी से गबन, रेलवे के अवैध कब्जे से संबंधित अपराधों को निपटाने का अधिकार है। रेलवे की छत पर यात्रा, दलाली, महिलाओं के लिए निर्धारित डिब्बे में अनाधिकृत प्रवेश, अनाधिकृत बेंडिंग, अतिचार आदि से संबंधित अपराधों से निपटान का काम RPF करती है। अब बात करते हैं जीआरपीएफ। तो जीआरपीएफ की फुल फॉर्म होती है Government Railway police. जीआरपीएफ को राजकीय Railway Police भी कहा जाता है। इसकी स्थापना अट्ठारह सौ इक्यासी में हुई थी। जीआरपीएफ एक ऐसा पुलिस बल है जो उसी राज्य के पुलिस से लिया जाता है। इसकी कोई अलग से भर्ती नहीं होती। जैसे कि अगर यूपी में कोई भी रेलवे स्टेशन है तो वो यूपी पुलिस के कर्मचारी ही, यूपी पुलिस के जो सिपाही ही होते हैं वही जीआरपीएफ में नियुक्त किए जाते हैं। जीआरपीएफ की प्राथमिक भूमिका भारत में रेलवे स्टेशनों के भीतर कानून व्यवस्था का बनाए रखना होता है। वे सुरक्षा प्रदान करते हैं और ट्रेनों और रेलवे परिसरों में अपराधों की जांच करते हैं। GRP रेलवे अधिकारी और रेलवे सुरक्षा बल को आवश्यक सहायता भी प्रदान करता है। यात्रियों और यात्रियों के यातायात पर नियंत्रण, इसी प्रकार भीड़ भाड़ को रोकने, स्टेशन परिसर के भीतर वाहन यातायात को नियंत्रित करने, अपराधियों को गिरफ्तार करने और बीमारियों से ग्रस्त व्यक्तियों को हटाने और फेरी लगाने और भीख मांगने से रोकने सहित कई तरह के काम होते हैं। यह यात्रियों द्वारा पीछे छोड़ी गई संपत्ति या ट्रेनों से चोरी हुई संपत्ति के लिए उनकी उनके टर्मिनी पर आगमन के समय खाली ट्रेन कैरिज की भी जांच करते हैं और ट्रेनों में या स्टेशन परिसर के पास करने, पास मरने वाले व्यक्तियों के शवों और उनकी चिकित्सा ज़रूरत की देख रेख भी जीआरपीएफ ही करते हैं। अगर हमारी ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.